ये है वो है दिस है दैट है। बहुत मार मारा।
क्या बात है यार, क्या बात है। जब भी पवन भाई लाइव आते हैं ना, ये छपरी यूट्यूबरों को रेल देते हैं यार, मजा आ गया दिल से।
ओहो भाई बड़ा खुश नजर आ रहा है यार।
अरे भाई ये देखो, पावर स्टार ने एक बार फिर छपरी यूट्यूबर्स को रेल दिया।
भाई यार खेसारी निकालता है यार सबसे ज्यादा गाने यार, उसके पास ही पैसा सबसे ज्यादा। ये फलाना स्टार क्या करता है यार?
अरे फलाना स्टार नहीं बोलना, पावर स्टार को। अरे मनहूसो, तुम लोग आपस में क्यों लड़ते हो? अरे भाई ये कुकुर पावर स्टार को गलत बोलता है।
यार ये फलाना का चमचा खेसारी लाल को गलत बोलता है।
अरे फैंस की औलादो, ना तो एक दिन खेसारी लाल रहेगा और ना ये Mahesh, oh sorry power star. B T W by the way, तुम किसके फैन हो?
तुम किसके फैन हो?
मैं, मैं तो भाई maheshpandey का फैन हूँ। माफ कर दो भाई, आज से नहीं देखता maheshpandey की वीडियो। अरे चुप करो यार तुम तीनों, मुझे चैन से वीडियो बनाने दो। लगता है आज इसी मुद्दे पे वीडियो बनानी पड़ेगी। सो, हाँ जी, कैसे हो, क्या हाल चाल? वेल, कोई कहता है पावर स्टार बढ़िया है और कोई कहता है ट्रेंडिंग स्टार बढ़िया है। यही नहीं, कई बंदे तो पवन सिंह को फलनवा स्टार बोलते हैं और कई बंदे तो बोलते हैं कि पवन सिंह का अंत है। नहीं यकीन हो रहा, आप ये वीडियो देख लो। सो, पहले बात करते हैं फलनवा पांडे की। भाई फलनवा पांडे, जब मैंने पहले इसका चैनल देखा तो मैंने सोचा ठीक है यार, बंदा खेसारी लाल का फैन है, उसके नाम से व्यूज छाप रहा है। लेकिन जैसे जैसे मैंने इसकी वीडियो देखी तो ये बंदा वीडियोस में पता है क्या करता है, मैं खेसारी लाल का फैन हूँ, मुझे व्यूज दो, व्यूज दो, व्यूज दो, व्यूज दो, वो फलनवा स्टार है, मुझे व्यूज दो, व्यूज दो, व्यूज दो, व्यूज दो। एक गाना आता है और उस पर चार चार वीडियो बनाता है। नहीं यकीन होता तो आप इसका चैनल विजिट कर लेना, नो पेड प्रमोशन। अब मैं इस पर और एनर्जी नहीं वेस्ट करूंगा क्योंकि इसका रिप्लाई विशाल सिंह ने ऑलरेडी कर दिया है। और भाई पवन सिंह का एक दुश्मन होता तो मैं मान लेता, मुझे लगता है पूरा यूट्यूब ही दुश्मन हुआ पड़ा है। और यही नहीं, एक और बंदा है, नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम ध्रुवदल राठी है और मैं ध्रुवदल राठी की कॉपी करता हूँ। भाई इसकी इंट्रो देख लो और ध्रुवदल राठी की वीडियो देख लो, बिल्कुल सेम है। पहली बात तो ये बंदों ने पवन सिंह को समझ क्या रखा है, इनकी जुबानी सुन लो।
पवन सिंह आज इस लेवल तक आ चुके हैं कि उनको यूट्यूबर को धमकी देने की जरूरत पड़ रही है। पवन सिंह बार बार लाइव आके एक पार्टिकुलर यूट्यूबर को धमकी देते हैं,
सबसे पहली बात, इन सब बंदों को दिक्कत तो पवन सिंह भाई के इंस्टाग्राम पे लाइव आने से है। वो बंदा जब चाहे लाइव आएगा, जब चाहे पार्टी करेगा, जब चाहे किसी को बोलेगा, तो तुम लोग उसके नाम पे यूट्यूब पे व्यूज काय को लेने आते हो बे।
लेकिन करते कुछ नहीं है, इसलिए वो सामने वाला इंसान समझता है कि ये इंसान खोखला है, कुछ नहीं कर सकता, बस हवाबाजी करता है।
देखिए पवन सिंह को खोखला कौन बोल रहा है, जो खुद हवा के झोंके से उड़ जाएगा।
आखिर क्या गलती करी है पवन सिंह ने जो आज इनकी हालत ये हो गई है, आइए आज की इस वीडियो में समझने की कोशिश करते हैं।
अरे भाई अगर किसी की कॉपी करनी है तो अच्छे से करो, क्योंकि वो बंदा ऐसे नहीं बोलता, वो बंदा ऐसे बोलता है कि आज हम इस वीडियो में यही एनालाइज करने लग रहे हैं।
आइए एक एक करके देखते हैं पवन सिंह ने क्या क्या गलतियां की हैं।
अब मैं क्या बोलूं यार, देखो पवन सिंह को उसकी गलतियां बता रहा है। ये बात बिल्कुल ठीक वैसी है कि बेटा बाप को चोदना सिखा रहा है
पहला पॉइंट, पवन सिंह के माथे पे शराबी होने का परमानेंट ठप्पा लग चुका है।
और तुम लोगों के माथे पे छपरी यूट्यूबर लिखा हुआ है, चाहे तो शीशे में जाके पढ़ लेना, देखना मेरे क्या लिखा है।
अगर आप गांव में हैं और बाहर से कोई कमा के आता है और आपके सामने मिल के बातें करता है और लंबी लंबी बातें करता है कि हम ये कर दिए, दिल्ली में रहते हैं तो मेरा इतना करोड़ का बिजनेस है, ये है वो है, तो आपको उस इंसान से बात करने में कैसा फील होता है? सबसे पहले तो आप मन ही मन गाली देते हैं कि किसी तरीके से बंदा यहाँ से निकले, या फिर दूसरी बार से आप उससे मिलना ही नहीं चाहिएगा, छोड़ो यार ये बहुत चाटता है, जाओ यहाँ।
नहीं बेटे नहीं, तू कसम खा जा, तेरे साथ ये कच्चा बादाम वाले अंकल ने किया था ना, अपना पर्सनल ओपिनियन बता रहा है ना लोगों को।
पहले जो पवन सिंह हमेशा लोगों की मदद करते थे, जैसे खेसारी लाल यादव के साथ गाना रिलीज करना, काजल राघवानी को बहुत ज़्यादा पॉपुलर बनाना, जैसे तमाम बड़े काम करके भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री के एक बड़े भाई और बहुत सारे सुपरस्टारों के लिए पिता बने हुए थे, वो सुपरस्टार आज अपने घर को दिखाते हैं कि ये हम ऐसे घर में रहते हैं तो हमने ये लकीर खींच दिया, तो हमने ये चीज़ें किया।
एक होते हैं अनपढ़, एक होते हैं स्कूल में पहले डेस्क पे बैठने वाले। इन सालों को पूरी ज़िंदगी यही समझ नहीं आता कि बंदा कौन सी बात किस काम के लिए कर रहा है।
दोस्तों यहाँ पे आप एक और चीज़ समझने की कोशिश कीजिए कि पूरे भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में अगर पवन सिंह का एक परसेंट भी नाम खराब होता है तो वो किसके वजह से होता है? या तो खेसारी लाल यादव की वजह से या फिर अक्षरा सिंह के वजह से।
ना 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 ना, अब ये ब्लेम खेसारी और अक्षरा पे मत डालो। सालों अगर पवन सिंह का नाम कोई बदनाम करता ना, वो तुम छपरी यूट्यूबर हो। एक तो वो फलनवा पांडे और दूसरा मुझे तू लग रहा है बेटा, मान जा अब तू।
पवन सिंह ने खुद से शादी की, जिसके वजह से अक्षरा सिंह को बुरा लगा और वो पवन सिंह से दूरी बना ली। अब वो अकेले गाना गाने लगी, फिर उनको खेसारी लाल यादव के साथ मौका मिला, वो खेसारी लाल यादव के साथ गाना गाने लगी।
ये कैसा मौका था बेटे? और देखो बता तो ऐसे रहा जैसे अक्षरा का भाई हो।
मान लेते हैं कि आपके तरफ थोड़ा सा उन्होंने गाना गा भी दिया तो आप पवन सिंह हैं, you are a very big superstar in Bhojpuri film industry और आपका एक अलग लेवल है और आपका कोई नाम लेगा, लेकिन आपको क्या जरूरत थी ऐसे गाना गाने की?
अच्छा अब तू पवन सिंह को बता रहा है कि उनको क्या ज़रूरत थी ये गाना गाने की, तो बेटा तुझे क्या ज़रूरत थी इस वीडियो को बनाने की? तभी उस बंदे ने गाना गाया तो, और वो गाएगा, उसका काम है गाना। तो बीच में
और जाके अपनी गांड मराई है।
हाँ मानते हैं खेसारी लाल यादव ने पीछे में एक बार रेंज रोवर का नाम लेके तो कुछ करके टारगेट किया था।
हाँ रेंज रोवर, तो बेटा पुरानी और नई रेंज रोवर में फ़र्क होता है। और भाई यही नहीं, ये बंदा ऐसी ऐसी एग्जांपल्स दे रहा है ना अपनी वीडियो में, देखने लायक है।
यहाँ पे आपको एग्जाम्पल नहीं, एक वीडियो क्लिप दिखाते हैं।
अब तूने पक्का बता दिया कि तू ध्रुवदाल राठी का फ़ैन है।
फॉर एग्जाम्पल यही देख लीजिए आप।
पवन सिंह चाहे तो उसके साथ कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन पवन सिंह क्या करते हैं, सिर्फ आके धमकी देते हैं। अब हमें ऐसा लगता है कि पवन सिंह इतने वाले बड़े बेवकूफ़ तो नहीं हैं, वाले बड़े बेवकूफ़ तो नहीं हैं।
अब मैं क्या बोलूँ यार इसको, ये पवन सिंह को बेवकूफ़ बोल रहा है, उसी के नाम से व्यूज़ छाप रहा है। असल में इन दोनों में से कोई बेवकूफ़ नहीं है, बेवकूफ़ जो है हम, जो इसको इतने इतने व्यूज़ देते हैं। इस स्क्रीनशॉट में तो वैसे नीचे मेरी वीडियो आ रही है।
दोस्तों मेरी राय में ये जो टाइम चल रहा है एक डेढ़ साल से, वो पवन सिंह के लिए बहुत गंदा समय चल रहा है।
वैसे ये बात इस बंदे की बिल्कुल ठीक है, पवन सिंह के लिए गंदा टाइम तो जरूर चल रहा होगा, लेकिन इनका तो अच्छा टाइम चल रहा है, इनको तो पवन सिंह के नाम पे व्यूज़ मिल रहे हैं और ये बंदे कहते हैं मुझे व्यूज़ दो, व्यूज़ दो, व्यूज़ दो।
अगर इसी तरीके से पवन सिंह की हरकत रही तो बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा राधेश्याम रसिया की तरह भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में एक बार और इतिहास दोहराने।
देखो देखो यार ये बंदा बता कैसे रहा है, जैसे बड़ा ही पंडित हो ना, कोई विद्वान हो कि भाई मैं इसकी हाथों की लकीर देख के बता रहा हूँ कि इसका टाइम खत्म होने वाला है। चलो यार अब आखिरी में इसकी ले लेते
में इसकी
राय।
किसी का भी नाम अगर पवन सिंह लेते हैं तो इससे नाम लेने वाले का प्रमोशन होगा जिसका पवन सिंह अपने मुंह से नाम लेंगे। इसलिए पवन सिंह को अगर कोई भी दिक्कत है तो या तो वो पर्सनली उससे बात करें।
भाई जितने अच्छे से तू समझाता है ना, तुझे यूट्यूबर नहीं पवन सिंह का पीए होना चाहिए। तू करना अप्लाई यार, मैं करूँ बात मैनेजमेंट से, लगवा देता हूँ तुझे।
अब देखिए, शराब पीना गलत बात नहीं है, इंडियन आर्मी तक इस चीज़ का सेवन करती है, लेकिन आप उसको पीने के बाद किस तरीके से डील करते हैं ये बड़ा महत्वपूर्ण
बिल्कुल ठीक ऐसे ही बेटा, सस्ते नशे करना कोई बुरी बात नहीं, लेकिन सस्ते नशे करके वीडियो बनाना बहुत बुरी बात है यार, दिल से बुरा लगता है।
है। और इस चीज़ को पवन सिंह को या तो टीम द्वारा या फिर खुद से मैनेज करना होगा, जिससे उनकी छवि और अच्छी बने।
अच्छा भाई ये सब बातें तो ठीक है, अब कोई अच्छी सी राय बता दो कि पवन सिंह भाई को हम कैसे बचा सकते हैं, क्योंकि हमारे फेवरेट सुपरस्टार हैं।
मेरी राय में यहाँ पे पवन सिंह को एक महीना में चार गाना रिलीज करना होगा, जिससे भोजपुरी फिल्म इंडस्ट्री में लगातार उनकी गाना बजे।
ओ अच्छा, महीने में चार चार गाने निकाले या इक्कीस गाने निकाले। अगर वो बंदा महीने में एक गाना निकालता है ना तो सभी रिकॉर्ड टूट जाते हैं। जरूरी नहीं वो बंदा बीस बीस गानों के नाम पे हगे, बैंगन के दाम, फलन, कुत्ता बिल्ला, क्या क्या नाम रख देते हैं यार गानों के।
आप भी एक यूट्यूबर हैं, हम भी एक यूट्यूबर हैं। आप हर वीडियो से दस रुपया कमाते हैं, हम भी हर वीडियो से दस रुपया कमाते हैं।
और भाई सबसे बड़ी बात मैंने एक देख ली, ये बंदा एग्जाम्पल्स पे बहुत यकीन करता है। जब ये अपने घर वालों से पैसे मांगता ना तो इसके घर वाले पैसे नहीं क्या देते हैं, हाँ एग्जाम्पल देते हैं इसको।
आप एक दिन में चार वीडियो अपलोड करते हैं और हम महीना दिन में एक वीडियो अपलोड करते हैं। साल भर बाद किसका ज़्यादा पावर होगा, किसके पास ज़्यादा पैसा होगा?
एक तो यार रेसिज्म बहुत करते हैं, पैसे की बड़ी लालच पड़ी है इनको। भाई खेसारी लाल ज़्यादा पैसे छापता है, वो इतने गाने निकालते हैं, इतना पैसा कमाते हैं, इतनी फिल्में निकालते हैं। भाई जाके मार्केट रेट पता करो बंदे का, घर पे बातें चोदने से ना बच्चे नहीं पैदा होते। चलो राजन भाई मजाक को रखते हैं साइड पे। अगर आप भी इस वक्त ये वीडियो देख रहे हो तो मैंने ये वीडियो डबल मीनिंग बनाई है, अब जिसने तो समझना होगा वो समझ गए होंगे कि मैंने किसको बोलना चाहा। बाकी आपकी वीडियो बहुत बढ़िया थी, मैंने भी इंजॉय किया और मेरी ऑडियंस ने भी इंजॉय किया। अगर आपने वीडियो को एंजॉय किया है तो सच में लाइक और अपना फेवरेट comment करके बताना। ये मैंने कुछ डिफरेंट ट्राई किया है, आगे भी ऐसी ऐसी डिफरेंट चीज़ें ट्राई करता रहूँगा। सो मिलते हैं बहुत जल्द नई नई अच्छी अच्छी मस्त वीडियोज़ में।